तो भाई लोग, क्या हाल चाल तो आज अपने लोग बात करने वाले हैं Acer Aspire 7 की। इसका अपने एक रिव्यू करने वाले हैं। अब तुम लोग सोच रखे होगे कि भाई Acer Aspire 7 का तो मैं पहले ही रिव्यू कर चुका हूँ। तो देखो यार, वो वाला जो रिव्यू था वो i5 ninth gen GTX 1650 Ti वाला था। लेकिन ये वाला जो रिव्यू है, ये i5 10th Gen और GTX 1650 वाला है। तो सबसे पहली बात तो तुम ये सुन लो, बिल्ड क्वालिटी में कोई फ़र्क नहीं है। बिल्ड क्वालिटी, पोर्ट्स, डिस्प्ले सब एकदम डिट्टो सेम है। वो भी आठ जी बी रैम वाला था, पाँच सौ बारह एस एस डी, ये भी आठ जी बी रैम, पाँच सौ बारह एस एस डी, हर चीज़ सेम है। बस यहाँ पे डिफरेंस है प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड का। इसमें i5 10th Gen और GTX 1650 है और उसके अंदर i5 nine जेन और GTX 1650 Ti था। तो तुम्हें हल्की बहुत झलके वलके दिखला दूंगा मैं लैपटॉप की और थोड़ी बातें करूँगा, बाकी सिनेबेंच स्कोर्स बता दूंगा, कितना डिफरेंस है उस वाले वेरिएंट में और इस वाले वेरिएंट में, वो सब बता दूंगा। एक हल्का सा छोटा सा गेमिंग टेस्ट दिखा दूंगा। GTA 5 हमने हल्का सा टेस्ट किया था। और इस वीडियो के लिए मैं thank you बोलना चाहूँगा अभिजीत भाई को, जिनका ये लैपटॉप है और उन्होंने हमें डिटेल्स वगैरह प्रोवाइड की। तो सबसे पहले तो thank you उनको। और बस यही सब चीज़ों के बारे में अपने बात करने वाले हैं। वीडियो लंबी नहीं खींचूंगा भाई, क्यों भाई, क्या उखाड़ लूँगा मैं वीडियो लंबी खींच के, फालतू आपका टाइम बर्बाद होगा। और अगर पूरा डिटेल बिल्ड क्वालिटी वगैरह सब पूरा देखना चाहते हो तो आई बटन में i5 nine जेन वाली वीडियो देख लूँगा। बिट डिट्टो सेम वैसा ही लैपटॉप है, बस कॉन्फ़िगरेशन अलग है। तो चलो यार, बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ना चाहते भी डिज़ाइन की बात कर ही लेता हूँ थोड़ी बहुत, जिनको वो वीडियो देखने का मूड नहीं है तो शॉर्ट में बता देता हूँ। इसका डिज़ाइन बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है, लाइक एक गेमिंग लैपटॉप वाला डिज़ाइन है नहीं, एक बहुत ही मिनिमलिस्टिक लुक के साथ आता है, बहुत ही प्रोफेशनल लुक है। अगर आप इसको ऑफिस वर्क के लिए ईजिली यूज़ कर सकते हो। बहुत ही लाइक अच्छा सा इसका डिस्प्ले है, बैकलिट कीबोर्ड है, बहुत ही प्यारा सा। और पोर्ट्स मैं आपको स्क्रीन पर दिखा दूंगा, बोल के नहीं बताने वाला हूँ, स्क्रीन पे आप देख लो, ये है दोनों तरफ के पोर्ट्स। और बात करते हैं डिफरेंस क्या है। इसमें आपको देखने को मिलता है i5 10300H और comparison to i5 9300H ये कम हीट होता है। मैंने अपने फ्रेंड से उसका एक्सपीरियंस पूछा तो उसने मेरे को बताया कि हाँ भाई, ये इसमें उसने वैलोरेंट खेला अराउंड डेढ़ घंटा और उसको हीटिंग इतनी बिल्कुल लाइक वो नहीं हुई। और वहीं नाइन्थ जेन वाले बंदे से जब मैंने पूछा था तो वो कहता था कि हाँ भाई ये हीट होता है। तो इससे एक बात तो साबित हो जाती है, जो टेंथ जेन वाला वेरिएंट है वो कम हीट होता है। ऊपर से इसमें हमें 1650 ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाता है। तो लाइक हाँ, आप इसमें अच्छी खासी एवरेज गेमिंग कर सकते हो। Ten eighty P sixty F P S gaming almost हर गेम में कर सकते हो।
साइबर पंक इंक्लूडेड नहीं है, और भी एसेसिन्स क्रीड वेल हेला वगैरह वगैरह वो सब बहुत हैवी गेम हो जाते हैं, वो सब इंक्लूडेड नहीं है। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइटल्स आप ten eighty P sixty F P S खेल सकते हो लो टू मीडियम सेटिंग्स पे। तो ये कुछ बातें बातें हो गई। अभी मैं आपको आगे गेम टेस्ट दिखाऊंगा। बात कर लें इसके सिनेबेंच स्कोर्स की, सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री, तो मैं यहाँ पर मैंने अपने फ़ोन्स में इसका एक स्क्रीनशॉट दे रखा है। तो सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री की सिंगल कोर परफॉर्मेंस में इसका स्कोर निकल के आता है डबल वन थ्री एट का, जो कि सिंगल कोर परफॉर्मेंस में बहुत सही स्कोर निकाल दिया। और येस, इतना ही इसको निकालना चाहिए था, बल्कि इसने हल्का सा ज़्यादा स्कोर निकाला है। और अगर हम बात करें मल्टी कोर परफॉर्मेंस की, तो इसका जो मल्टी कोर परफॉर्मेंस का स्कोर आया वो आया फोर एट एट थ्री का। और येस, ये स्कोर इसके हिसाब से परफेक्ट है। अगर आप दूसरे i five ten three zero zero H वाले लैपटॉप से इसको कंपेयर करो तो हाँ, इसके स्कोर्स एकदम परफेक्ट निकल के आए हैं। अब मैं आपको एक जी टी ए फाइव की हल्की सी झलक दिखा देता हूँ, बहुत ही छोटा सा गेम प्ले है, उसको आप देख लो, फिर आगे की बात करते हैं। हाँ जी, तो गेम प्ले आपने जी टी ए फाइव का देख लिया, स्टार्टिंग का शुरुआत का था और हमने टेस्ट किया इसको रिकमेंडेड सेटिंग पर जो कि वेरी हाई आई थी, और उसमें इसने पहले मिशन में हंड्रेड प्लस एफ पी एस निकाले कहीं कहीं पे। तो हाँ, अगर आप इसमें जी टी ए फाइव खेलोगे तो ईजिली आपको average seventy to sixty F P S very high settings पे दे देगा। अब बात सुनो मेरी, क्या करोगे सिक्सटी प्लस एफ पी एस का? सबसे पहली बात तो जो लोग सोच रहे हैं, क्योंकि स्क्रीन इसकी सिक्सटी हर्ट्ज़ की है तो ऑलमोस्ट हर गेम में तुमको सिक्सटी प्लस एफ पी एस देखने को मिलेंगे, अच्छा एक्सपीरियंस है। अब मेरी एक बात है कि मैं इस टॉपिक पर वीडियो बना क्यों रहा हूँ। इस वक्त इस लैपटॉप का प्राइस है फिफ्टी फाइव थाउजेंड या फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, और ये लैपटॉप बहुत ज़्यादा सही प्राइस में मिल रहा है। Acer Aspire seven i five ten gen और जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी, आठ जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी, बहुत सही प्राइस में मिल रहा है। और आई और ये शायद आई फाइव नाइन्थ जेन से सस्ता मिल रहा है, फ्लिपकार्ट पे आई फाइव नाइन जेन वाला महंगा है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ यार, जिनका बजट फिफ्टी फाइव थाउजेंड पे बंद रखा है ना, तो Acer Aspire seven fifty five hundred U पहले था, वो अब साठ हज़ार का पहुँच चुका है और वो नीचे आएगा भी नहीं। तो तुम इस वेरिएंट को बहुत ही ईजिली आंख बंद करके ले सकते हो। बहुत ही बढ़िया मॉडल है, हीटिंग इश्यूज कम है आई फाइव नाइन जेन वाले वेरिएंट से, तो हीटिंग की आपको दिक्कत होगी नहीं। बाकी आपके दूसरे जो डेली यूजेज के टास्क है, ब्राउजिंग, मल्टीमीडिया, मल्टीटास्किंग, सब एकदम स्मूथली मक्खन की तरह हैंडल हो जाएंगे। प्रोडक्टिविटी के काम आप बहुत ही आराम से करते हो, कर सकते हो। Adobe Premiere Pro, After Effects, video editing सब आराम से आपका हो जाएगा। आराम से आप ten eighty P F P S gaming कर लोगे लो टू मीडियम सेटिंग्स पे। तो हाँ ये एक ऑल इन वन लैपटॉप है, इसका लाइक बहुत ज़्यादा भारी भी नहीं है। तो हाँ it is a good choice for students, office work के लिए भी यूज़ कर सकते हो, गेमिंग लुक नहीं है। तो हाँ यार फिफ्टी फाइव थाउजेंड के अंदर बहुत बढ़िया लैपटॉप है। पूरा इसका एक देखना चाहते हो रिव्यू जिसमें मैंने हर चीज़ बताई है, आई फाइव नाइन जेन वाला है, उसका आई कार्ड में लिंक है, जाके देख लो। तो बस यार आज की वीडियो में इतना ही, जितना छोटा रख सकता था उतना रखा, और पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।